आगे बढ़ते हुए ABPS News टीम का अगला पड़ा ब्लॉक बन्या खेड़ा इस्तित पत्थरा गाउं पड़ा लगबख 6000 की आबादी वाली है ग्राम पंचाया जिला मुख्याले से 21 किलोमीटर तो वहीं ब्लॉक से इस गाउं की दूरी मात्रित 3 किलोमीटर ही है वर्तमान समय में इस गाउं की प्रधान शिरीमती विमलेश देवी हैं जिन्होंने इस गाउं को बेहतर तरीके से विकास के पत पर अग्रसित किया है बात अगर शिक्षा की करें तो इस गाउं में लगबख 400 बच्चे जुनियर वा प्राइमरी पार्टशालाओं के अंतगर शिक्षा ग्रेंड करते दिखाई दिये वहीं प्रधान प्रतिदी ने बताया कि गाउं वालों को पेजल आपूर्टी ठीक कराने के उद्देश्य से उनके द्वारा गाउं में 52 हैंट पंप लगवाए गई हैं लेकिन अभी 35 और हैंट पंपोगी सरकार से मांग है उन्होंने बताया कि गाउं में बिजली व्यवस्ता दुरुस्त कराने के लिए लगबग 200 बिजली के पोल वा तीन बिजली के ट्रांसफर्मर भी उनके द्वारा गाउं में लगवाए गई हैं जब ABPS News Team में ग्राम प्रधान द्वारा कराये गए कार्यों की समीक्षा की तो पाया कि उनके द्वारा 15cc सडके डलवाई गई हैं उसी के साथ साथ 43 सोलर लाइड भी गाउं में लगवाई गई हैं प्रधान के कारियों पर नजर डालें तो गाउं में ग्राम पंचायद घर सामुदाई कें तब ही कुछ उपलब्द दिखाई दिया कहा कि ग्राम पंचायद बेहतर इस्टेटी में है ग्राम प्रधान द्वारा विकासकारे भी सही तरीके से किया जा रहा है लेकिन अभी यहां पर कुछ दबंग हैं जो जमीनों पर अपना कपजा गोशित करके बैठे हुएं तरकार जल से जल इनकी तरफ रूप करें तथा इस समस्या को जल से जल दुरुस्ट करवाएं कि आज तक कोई भी कारिय नहीं हुआ है जो भी विकास हुआ है वो हमारे प्रयाश से हुआ है राज सरकार पकेन सरकार से आसा करते हैं कि हमारी ग्राम पंचायत में ब्रात घट बबाल घट बनवानी किरपा करें ग्राम पत्रा ब्लॉक बनिया खेड़ा तैसिल चनोसी संबल के नवासियों हमारे ग्राम में सांसत बबाल बिधायक नीजी दुवारा कोई कार्दय नहीं हुआ है जो भी विकास हुआ है हमारी ग्राम प्रदान जी श्री बिम्रेश्क देवी के अथव अथव प्रयास से हुआ है राज्यवा केंद्र सरकार से सरकार से मांग करते हैं कि हमारी ग्राम बच्चाद में बाल घाट बराद घर अभी तक कोई बने नहीं है आशा करते हैं कि राज्यवा केंद्र सरकार फूल बनाने में स्योग करें